हमस्कार तोस्तों कर दी गई, एड कर दी गई, दोस्तों बताना चाहता हूँ, लिंक यहां पर एक्टिवेट की जा रही है, आप लोगों को चॉइस फिलिंग करने होगी, अपने अपने सबैल सेंटर की मीज आपको अपने अपने उप स्वास्त केंदर की प्रातमिक्ता आप लोगों को प्रव है, तो दोस्तों टोटल आप लोगों को कितनी जो है, चॉइस फिलिंग भरनी है, तो यह जानकारी आपको इसमें आप मिलने वाली है, साथ ही साथ चॉइस फिलिंग करने की लाज़ेट क्या रहेगी, तो यह जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, तो बिल्क और submit का option आपको दे दिया गया इस पे आप लोग जैसी क्लिक करेंगे choice filling करने के लिए page आपका open हो जाएगा और कितनी choice filling करनी है तो देखे लिखाए candidates must provide the preference for minimum 250 locations कम से कम 250 locations जो है आपको fill करनी होगी इसका मतलब क्या है दोस्तों जहां पे भी आपका मन है कि जहां पर आपकी CHO की job suitable लएगी उस जिले में उस district की preference आपको देनी है और उस district में कौन सा जो है block है तो उस block की आपको preference देनी है और जैसे आप लोग block चुरेंगे तो आपको सब health centers भी उसमें आपको मिल जाएंगे तो इन सब की जो है आपको preference फिल आपको यहां पे करनी है आप लोगों कम से कम 250 यह location आपकी रहना चाहिए 250 से यदि आप लोग कम करेंगे तो आगे जो है प्रोसीड नहीं किया जाएगा और इसके बाद last rate भी देख लेए 28 November 2022 apply करने की last rate है और दोफैर के दो बज़े तक का समय आपको दिया जा रहा तो जैसी आप सब लोग अपनी 250 प्रिफरेंस आप लोग अपनी provide करा देंगे या आप लोग सब एल सेंटर्स की तो आप लोगों को सबसे पहले declaration आएगा declaration के बाद जो है फिर आपको preview आएगा प्रिव्यू आने के बाद जो है आप लोगों को आपके जो भी आपका registered mobile number है उस पर दोस्तो एक OTP आएगा OTP जैसी आप लोग जो है confirm कर देंगे finally जो है आपकी choice filling complete हो जाएगी और choice filling की process आपकी जो है यहाँ पर समात हो जाएगी दोस्तो लास date का याद रखे दो अलग-अलग MPCHO की vacancies की जो है choice filling चल रही है मैं इसको थोड़ा पीछे की तरफ back कर देता हूँ और यहाँ पर दोस्तो देखिए आप लोगों को और थोड़ा यहाँ पर back करता हूँ तो यह page यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर इसको थोड़ा नीचे की तरफ मैं स्क्रॉल करता हूँ तो देखिए जो मैंने जानकरी दी है यह 2850 vacancies से सम्मद्ध थी इसकी choice filling जो है चल रही है और इसकी choice filling की जो लाज़ेट है यह दोस्तो 28 November 2022 यहाँ पी यह रहीगी तो आप लोगों को choice filling करनी है और उपर की तरह मैं आप स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर आप लोग देख पार है लिखा है recruitment of remaining vacant post contractual health community health officer तो यहाँ पर भी दोस्तो इसमे choice filling चल रही है उसको मैंने open कर लेता हूँ और यहाँ पर देख पार है देखिए 26 November को इसका भी update आया था और यह इसकी link है इस पर मैं click कर देता हूँ link पर तो यहाँ पर देख सकते है इसकी भी जो choice filling की जो last date है 28 November यहाँ पर रहेगी तो दो अलग-अलग recruitment की जो है choice filling की process जो है यहाँ पर अपना ही जा रही है तो बिल्कुल भी आपको confusion में नहीं रहना है जिसकी सी में भी आप लोग ने vacancy में part लिया था और आप लोग shortlisted है तो आपको choice filling इसमें आप लोगों को अपनी details डाल के आपको check कर लेना है एक बार फिर से बता देता हूँ देखिए यह वाली choice filling जो है अभी running में चल लए है यह एक number मैं इसमें आप यहाँ पर जो है mark कर दिया और थोड़ा नीचे की तरब यहाँ पर scroll करता हूँ तो यह 2850 वाली यह वाली भी choice filling चल ले है तो उसको मैंने आपने दो number यहाँ पर बार कर दिया तो आप लोग अपने admit card जो है आप लोग अपने open करिये या फिर आपका application ID तो admit card के जो भी आपके details है आपका roll number आपका application number और यह आप लोग data number के साथ डालके एक बार आप लोग चेक जरू करें यदि आप लोग applicable है तो आपके choice link का page जरूर open होगा तो यह update कैसा लगा जरू बता है सबसे पहले वीडियो को like कर दे चैनल को भी subscribe करें कोई भी update जानकारी ना चूटे वीडियो के नीचे जाए subscribe करें बिटन को आपके click करें MPNHMCHO हर जानकारी आगे भी पाते ना मिलते हैं अप से अगले वीडियो में thank you so much